वेलकम बैक बच्चों, कैसे हैं आप सब? जैसा कि हम सबी जानते हैं कि हमारे DBSC के सिलेबस में 9th क्लास की हिंदी में अलंकारों को इसामिल किया गया तो हम पिखले वीडियोस में अनुपरास अलंकार, यमक अलंकार, उत्मा अलंकार और रूपक अलंकार कर चुके हैं आज हम करेंगे मानवी करण अलंकार देखेंगे कि मानवी करण अलंकार क्या होता है तो चहां चेतन अवस्था को मनुष्य के क्रिया कलापों से जोड़ा जाए वहां मानवी करन अलंकार होता है यानि कि जब किसी ऐसी चीज से, किसी ऐसी वस्तु से जो कि मनुष्य नहीं है, हम मनुष्य जैसा व्यभार करवाएं तो इसे हम मानवी करन अलंकार कहते हैं यानि कि किसी ऐसी चीज़ का कि जो मानव नहीं है कविता में मानव की तरह उससे व्यभार करवाना उसको मानव कर देना मानवी करन अलंकार है परिभाशा है इसकी जहां काव्य में चेतन अचेतन अवस्था का सम्बंद तथा क्रिया कलाबों को मनुष्य के व्यवाहार से जोड़कर प्रस्तुत किया जाता है वहां मानवी करण अलंकात होता है जहां बेजुमान में जान होने का संकेत मिले वही मानवी करण लंकार की पहचान होती है अब इसके कुछ उधारन हम लोग जब सुनेंगे समझेंगे तो हमें यह और क्लियर हो जाएगा जैसे दिवसास वसान का समय मेग आसमान से उतर रही है वह संध्या सुन्दरी परी सी दीरे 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 दिवसासान का मतलब है दिवस प्लस अवसान दिवस का मतलब दिन अवसान का मतलब समाप्थ होना दिन के समाप्थ होने का समय यानि कि शाम का समय दिवसासान का समय मेग आसमान से उतर रही है वह संध्या सुन्दरी परी सी वह संध्या यानि वह शाम सुंदरी परी जैसी धीरे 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 यहाँ पर हमने साज को शाम को संध्या को सुंदर परी का मनुश्य के रूप में उसका वे होवार कराया है कि वो परी की तरह धीरे धीरे उतर रही है आसमान से शाम के समय तो ये मानमी करन अलंकार हो गया ये कोड़ है अचल हिमगिरी के रदय में आज चाहे कप हो ले या प्रलाए के आशों में मौन अलिकित दियो मरो यानि कि जो हमारा हिमगिरी है जो पहाड है उसके रदय में आज चाहे कंपन वो ले या फिर प्रलाए के आशों में मौन होकर के आसमान दो ले अब आसमान रोता नहीं है आसमान से तो बारिश होती है लेकिन यहाँ पर आसमान को रोता हुआ बताया गया है इसलिए यहाँ पर मानवी करन अलंकार है तुंग हिमालय के कंदों पर छोटी बड़ी कई जीले है यहाँ पर हिमालय के कंदों की बात की गया है पहार के कंदे नहीं होते हैं बेटे मनुष्य के होते हैं इसलिए हिमालय के कंदों की जब बात कही गयी है यानि कि हिमालय को मानव बता दिया गया है और उसके कंधो पर जीले होने का इशारा किया गया है कि उसके कंधो पर हैं वो जीले इसलिए यह मानवी करण अलबकार है अगला है, अपनी एक टांग पर खड़ा है यह शहर अपनी दूसरी टांग से बिलकुल बेखबर शहर को दो पैरों पर खड़ा हुआ दिखा दिया गया है जो कि एक पैर पर खड़ा हुआ है और उसे अपने दूसरे पैर की बिल्कुल भी खबर नहीं है शहर को इंसान के जैसे पैरों से तुल्ला की गई है शहर की यहाँ पर यह मनुश्य के रूपे बताया गया है यह यह मानवी करण अलंकार है अगला हेम कुंडले उशा सवेरे भरती बुलकाती सुख मेरे मंदिर उगते रहते सब जग कर रजनी भरता रहा यहाँ पर हेम कुंडले उशा यानिके भोर सुबा सुबा हेम कुंडले करके बुलकाती सुख मेरे मेरे सुखो को बुलाती है और मंदिर जो है उगते रहते हैं जग कर रजनी भरतारा रजनी भरतारा यानिके सारी रात तारों की तरह से भरी रहती है और मंदिर उंगते रहते हैं और उशा जो है सवेरे सवेरे मेरे सुखों को बुलकाती है अगला गुलाब खिलकर बोला मैं आग का गोला नहीं प्रीत की कविता हूँ गुलाब बोला खिलकर बोला यहां मानवी करन अलंकार हो गया क्योंकि गुलाब जो है वेट निर्जीव पुष्प है उसे बोलने के गुण की उम्मीद की जा रही है कि गुलाब बोला बोलता कौन है मनुश्य है इसलिए यहां पर मानवी करन अलंकार है इसे इसपष्ट होता है कि कोई निर्जीव चीज है उसमें संझीव होने का संकेत म मिला या मनुश्य होने का संकेत मिला प्रक्रती में मानव के गुणों को देखना भी मानवी करन अलंकार ही कहलाता है जैसे कि मैं तो मात्र मित्तिका हूं कुम्भ और कलश बनकर जल लाती तुम्हारी अंतरंग प्रिया हो जाती हूं मैं तो मात्र मित्तिका यानि मित्ति हू और कुम्ब या कलश बनकर घड़ा या कलश बनकर जल लाती तुम्हारी अंतरम कर प्रिया हो जाती हूं मैं तुम्हातर मिट्टी हूं लेकिन कुम्ब और कलश बनकर तुम्हारे लिए जल लाती हूं मैं और तुम्हारी प्रिया हो जाती हूं यानि तुम्हारी प्यारी बन जाते हूं मृतिका जो है यानि कि मिट्टी जो है वो कह रही है कि मैं कलश बनकर या कुम्भ बनकर काम करती हूं और आपके लिए यहां पर जल भरकड के लाती हूं और आपके अकेलेपन में साथी बन उशा बतोरती अरुनगाव जागो जीवन के प्रभाद से जागने की उमिद की गई है जागने के लिए और आगरह किया गया है वशुधा पर ओस बनकर बिखरे हुए हैं हिमकन आशू हिमकन के आशू जो शोग भरे उशा बतोरती अरुनगाव और जिने उशा जो है अपने जो है अरुनगालों पर से बतोरती है यानि कि लाल-लाल गालों पर से बतोरती है उन हिमकन के आशूनों को यहां कभी ने प्रकृति के अमाधियम से लोगों को जागरूप करने का प्रयास किया है उसकी भाती यहां पर कौन बिखरा हुआ है अंग्रेज बिखरे हुए हैं जिने दूर भगाने का यहाँ पर संकेतों में इशारा किया गया है यानि कि अरुन गात यानि कि लाल-लाल जो गाल है वो मानवी करन अलंकार के साथ जोड़े गए अगला इस सोते संसार बीच जगकर सजकर रजनी वाले कहां बेचने ले जाती हो ये गजरे तारोड वाले इस रात को लड़की का रूप दिया गया है यहाँ पर मनुश्य का रूप दिया गया है कि है लड़की तुम कहां बेचने ले जाती हो ये गजरे तारोड वाले तारोड के जो तारा मंडल है आसमान में उसे गजरे की दुलना की गई है कि या तुम ये तारोड वाले गजरे इ यहां पर रात को एक ऐसी कन्या के रूप में बताया गया है कि जो गजरे बेच रही है बेचने के लिए निकल पड़ी है इस सोते हुए संसार के बीच में तो बिटा उम्मीद है कि आपको मानवी करन अलंकार अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा आप लोग एक बार अपने पांचो अलंकार यानिक आनुप्राज, यमक, उप्मा, रूपक और मानवी करन अलग अच्छी तरह से अलंकार ये पांचो दोहरा लीजे इसके बाद में आप लोगों के लिए अलंकार का एक MCQ लेकर किया होंगी जिससे आपके पांचो के पांचो अलंकार और भी अच्छी तरह से स्पस्ट हो जाएंगे तो कल आप लोग अलंकार का वीडियो देखना कल यानिक संडे को बिलकुल न भूलें उससे आपके सारी के सारे अलंकारों की पूरा का पूरा रिवीजन हो जाएगा और पेपर के लिए आपके पूरे-पूरे माक्स आने की गरंटी रही तब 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 पेलिए शुब रादी, टेक क्या हूं